OnePlus Nord finally launch हो गया है दोस्तों बहुत अवेटेड फोन था और यह launch हुआ और 25,000 के किमत में यह launch हो गया है अभी यह तो फिलाल आपको मालूम है लेकिन 25,000 में आपको 6GB RAM और 64GB Storage आपको offer किया गया है थम इस variant के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं मैं कुछ आपको opinion दू है 25,000 में यह phone की starting है जो की आगे बढ़के जाती है 30,000 तक और अलग अलग इसके variant है 6GB, 8GB, 12GB RAM के साथ और जो 8GB और 12GB का variant है वो अभी 4th August को अवेलेबल है और 12GB 256 का जो अवेलेबल होने वाला है वो है 6th August को और अभी हम OnePlus के official website पे देखे तो उन्होंने वहाँ पे clearly mention किया ह 6GB और 64GB का जो मॉडेल है वो अवेलेबल होने वाला है September में सिर्फ Amazon पे यानि आभी भी एक से दो मन्त आपको वेट करना पड़ेगा अभी दो मिनिट के लिए ये variant हम बाजू को रखते लिक और इस phone के बारे में हम बात करते ये phone पूरे specification के साथ अच्छे specification के साथ भरा हु में ग्रे कलर इसमें अवेलेबल है सिर्फ ब्ल्यू कलर अवेलेबल नहीं है वो सिर्फ 8GB और 12GB में अवेलेबल है वसी के साथ इसके specification बोले तो छेचे कैमेरे भी दिये गए है आपने अन्बॉक्सिंग देखी होगी phone की phone आपको पसंद भी आया होगा complete package है दोस्तों उसका कुछ problem नहीं है लेकिन मैं बात करना चाहूंगा इसके 6GB और 64GB storage के बारे में अभी आपको 90Hz का display मिलता है AMOLED display मिलता है with 6.44 inch का इसका display है इसके speaker अच्छे है oxygen OS का इसमें मजा आएगा 765G 5G ready processor आपको मिल रहा है 5G ready यानि मैं आपको बता दू डिवल sim का ये phone है दोस्तों य या फिर सिर्फ 5G CME आप एक बार चला सकते हो ऐसा उन्होंने clearly mention किया है और उन्होंने ये भी का है आने वाले update में ये fix हो जाएगा यानि आप 5G और 4G एक साथ चला सकते हो उसके साथ 415 एमेज की battery भी है ये सब दिया गया है दोस्तों लेकिन मैं कहूंगा 6GB और 64GB storage के लि 64GB सिर्फ storage लेना ये थोड़ा सा किदर तो भी कम लगता है इसलिए मैं suggest करूंगा अगर आप लेना चाते है तो आप 28,000 का variant आप चूज कर सकते हो वरना आपको 6GB 64GB के phone 15,000, 16,000, 17,000 में आराम से available हो जाते है मेरा यही केना है इसलिए मैं फिर से केता हूँ phone पूरा अच्छ पूरे अच्छे है complete package लेकिन अगर आप एक बार सोचोगे तो एक तो 25,000 अगर खर्च करने जा रहे हो तो और 2-3,000 ज्यादा एड़ कर दो और अच्छा वाला 8GB वाला phone ले लो भाई यानि आपको भी फायदा होगा और आपको storage भी ज्यादा मिल जाएगी तो बस यही था म मेरा opinion की 6GB और 64GB के जगहा 6GB और 128GB अगर होता तो और अच्छा होता दोस्तों लेकिन फिलाल यह तो OnePlus की मरजी थी उन्होंने लांच कर दिया एक complete package medium price range में तो अभी देखते हैं आने वाला future क्या केता है और कौन से कंपनी आते हैं जो कि 5G phone लांच करेंगे तो मिलते हैं गले वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू